इस बात में मुझे एक कहाने आदा गई एक बार एक जंगल में एक घोड़े और गधे में बहस चल रही थी इस बात पर कि घास का रंग कैसा है जहां घोड़ा बोलता कि घास का रंग हरा है वहीं गधा बोलता कि नहीं घास का रंग नीला है गधा मानने को तयार नहीं, घोड़ा पीछे हटने को तयार नहीं, इनकी बहस चलते चलते शाम हो गई फिर किसी नहीं ने कहा कि आप दोनों जंगल के राजा के पास क्यों नहीं जाते अब वही फैसला करेंगे कि घास का रंग कैसा है तो वो दोनों दोड़ते हुए जंगल के राजा के पास कए राजा ने जब उन दोनों की पहस सुनी, सुनते ही उन्होंने खोड़े को सजा सुना दी घोड़े को और सजा थी ये कि वो पाँच दिन तक किसी से ना बोलेगा और ना ही किसी से मिलेगा नजर बंध हो जाएगा घोड़े को सजा मिलते ही गधा खुशी से जूमने लगा नाचने लगा गाने लगा और चिलाता हुआ जंगल में दोड़ गया घोड़ा तो वहीं थम गया और सोचने लग गया एक टक राजा को ताकता रहा फिर उसने हिम्मत जुटाई और राजा से पूचा कि राजा आपने मुझे सच बोलने की सजा दी है राजा मुस्कुराई और बोले कि नहीं मैंने तुझे सजा इस बात की नहीं दी है कि तुने सच बोला मैंने तो सजा तुझे इस बात की दी है कि तुने कधे से बहस की Moral of the story आप समझे गया होगे Thank you